हेलो एवरीवन, कैसे हो भाई सभी लोग? मजा आया कल वाला टेस्ट देखे कि नहीं? कैसा लगा? अच्छा सीरियसली बताना कैसा लगा? अच्छा लगा था टेस्ट? कितने लोगों ने दे पाई थी? मुझे पता था यार कुछ टेक्निकल एरर था उसमें, बट कोई बात नहीं, आपने अगर अटेम्प्ट किया होगा, है ना, अगर चल गया होगा तो अटेम्प्ट किए होगे, अगर किए होगे तो कैसा लगा जेन्युइनली बताओ उस चीज़ को, बिकॉज उसके पीछे भी काफ़ी मेहनत चल रही है यार। आपके टेस्ट लगाओ, ठीक है, उसके सॉल्यूशंस भी प्रिपेयर करो, तो आई होप वो सही डायरेक्शन में तो जा रही है, आपको उस चीज़ों का फ़ायदा उठा रहे हो अगर, ठीक है, तो मज़ा तो ज़रूर आना चाहिए। चलो तो बिना टाइम वेस्ट किए, ठीक है, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देने के बाद क्लास को स्टार्ट करेंगे जैसे एज यूजुअल हमेशा करते हैं। चलो तो स्टार्ट करते हैं भाई, सिंपल सा सेशन। तो बेसिकली आज हम कुछ गर्मा गर्मी का माहौल होने वाला है, क्योंकि जब करंट फ्लो करेगा तो गर्मा गर्मी तो होगी भाई, है ना। देखे हो ना घर में कि फैन चलाते हो तो फैन पे कुछ आ, चलने के बाद एक घंटे या फिर आधे घंटे चलने के बाद फैन टच करना, फैन हीट हो जाता है, या फिर मोबाइल चार्ज में लगाते हो तो मोबाइल हीट होने लगता है। तो वो होता क्या है बेसिकली, हमारे पहले के फ़ोन जो थे, पहले के जो फ़ोन होते थे वो ज़्यादातर हीट हो जाते थे, है ना, ज़्यादातर हीट हो जाते थे। तो इसका सिंपल सा मतलब जानते हो क्या भाई, हम जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी अपनी देते हैं उसको तो हम देते हैं किस लिए कि बैटरी चार्ज हो हमारी, ठीक है। मान लो अगर तुमने 10 किलो वाट दिया कि भाई ये मैं अपना इलेक्ट्रिकल एनर्जी दे रहा हूँ अपनी मोबाइल की बैटरी चार्ज करने के लिए, बट वो कहीं और यूज हो जा रही है, हीट में भी वेस्ट हो जा रही है। पहले तो एक काम तो उसके पास एक काम था, हम जानते हैं क्या, बैटरी को चार्ज करना, हमारी बैटरी जो उसको चार्ज करना। अब भैया हमारी बैटरी भी हीट हो जा रही है, तो जो जितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी तुमने दी है वो दो जगह यूज हो रही है, एक तो बैटरी को चार्ज करने में यूज हो जा रही है, एक कहाँ यूज आ रही है उसको हीट करने में। मतलब टोटल हमारी जो Heating इफेक्ट है, मतलब करंट का, वो दो जगह वेस्ट हो जा रहा है, एक तो चार्जिंग में भी चला जा रहा है, एक जगह हीटिंग में भी, ठीक है। तो अब के जो टेक्निकल डिवाइसेस आने लगे भाई, अब के फोन्स क्यों नहीं हीट होते हैं, क्योंकि उनके ऊपर काम होने लगा है कि हम जितनी एनर्जी देते हैं वो टोटल कहाँ यूज हो, चार्जिंग में। जो फास्ट चार्जर्स आने लगे हैं उनका सिंपल सा मतलब भाई टोटल एनर्जी कहाँ यूज होने लगती है, चार्जिंग में। फोन कम हीट होते हैं, थोड़े पावर ज़्यादा आपको दे दिया गया है। तो वो चीज़ें आज पूरी डिटेल में डिस्कस होगी कि पावर क्या होता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कितनी हमें देते हैं, कहाँ वेस्ट होती है, कैसे, सारी चीज़ें बात करेंगे। बट लास्ट तक वीडियो को देखना, तभी चीज़ें ज़्यादा तुम्हें समझ में आएंगी कि हम जो पैसा देते हैं क्या वो पूरे बिजली का पैसा देते हैं जितना हम यूज करते हैं, या फिर पूरा वेस्ट ही देते हैं भैया हम पूरा वेस्ट, ठीक है। तो वो चीज़ें पूरी लास्ट तक देखना, समझ में आएगी, ठीक है। चलो तो भाई जो नए बच्चे हैं उनके लिए इंफॉर्मेशन कि आप NTSE की क्लासेस देख रहे हो तो you must have a knowledge कि भैया क्लास कब कब होती है और मुझे कहाँ कहाँ रहना चाहिए, ठीक है। तो आप सबसे पहला काम सारी चीज़ें छोड़ के टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लो, बिकॉज आपको वहाँ क्लासेस की नोटिफिकेशन भी मिलती है, साथ ही साथ कुछ अच्छे अच्छे नोट्स भी मिलते हैं, आपकी डीपीपीज भी मिलती हैं। आज की क्लास के बाद मैं डीपीपीज भी डाल दूंगा, कल आपका प्रैक्टिस सेशन होगा, ठीक है। आज मैं डीपीपीज डाल दूंगा पूरी, तो उसके लिए रिलैक्स रहो, क्लास एकदम मस्त एंजॉय करके पढ़ो, ठीक है, मस्त एंजॉय करके एकदम पढ़ाई करना है। जो भी चीजें हो ना समझ में आए पूछते रहना, मैं I am available in comment box. भले देखो क्लास प्रीमियर हो या लाइव, दैट डजेंट मैटर, जो चीजें आपको नहीं समझ में आए कमेंट में पूछना आपका काम है। कमेंट में अगर वो एक्सप्लेनेबल होगा कि कमेंट में एक्सप्लेन कर दिया जाए तो मैं वहीं पे कर दूंगा, अदरवाइज कोई बात नहीं भाई, अगले क्लास में कर लेंगे यार, ठीक है। चलो बाकी टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर ही लोगे तुम लोग, वो तो तुम लोग समझदार हो, टेलीग्राम क्या होता है वो तो बताने की जरूरत नहीं। इसके बाद आपकी फोर पी एम पे मैथ की क्लासेस ओवर हो चुकी हैं ऑलरेडी, ठीक है। वैसे डेली आपकी क्लास चलती है, आज आप कर सकते हो, आज कर सकते हो, या फिर कल जब आपके मन में आए तब कर सकते हो, ठीक है। क्लास तो आपकी डेली चलती है, अब आपके ऊपर है कंटिन्यूटी आप मेंटेन करते हो कि नहीं, बिकॉज हम तो मेंटेन कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद साढ़े छः बजे जो ऑलरेडी चल रही है आपकी क्लास साइंस की, डेली चलती है भाई, डेली इसी टाइम पे मिल लिया करो। इसके बाद सेवन थर्टी पे आपकी रीजनिंग की क्लास चलती है, मैट वाला पार्ट, ठीक है। बाकी अगर आपको थोड़ी बहुत और डिटेलिंग चाहिए भैया कि NTSE और डिटेल में मुझे समझना है, एग्जाम की तैयारी करने से पहले हमें उसकी डीप नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि आप तभी अच्छा प्रिपरेशन करते हो जब उस एग्जाम के बारे में हर एस्पेक्ट उस एग्जाम के तुम जानते हो। तो वो सारी चीज़ें आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में मिल जाएगी, या फिर अगर आप नहीं खोज पाते हो प्लेलिस्ट तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर लो, लिंक वहां पे मिली है, ठीक है। चलो अब आगे की बात कर लेते हैं भाई कि आपने अगर कल वाला टेस्ट सीरीज दिया होगा, नहीं दिया है तो कोई बात नहीं, अटेम्प्ट कर लेना फिर से जाके। अगर पहली बार तुमने दिया है तो ठीक है, नहीं तो फिर से जाके अटेम्प्ट कर लेना। देखो टेस्ट सीरीज किसी को दिखाने के लिए या फिर किसी के सेटिस्फैक्शन के लिए हम नहीं देते हैं भाई। हम टेस्ट सीरीज क्यों देते हैं? खुद को सेटिस्फाई करने के लिए कि हम भैया अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, अच्छी अच्छी चीजें हम कहाँ लाई कर रहे हैं, हमें कितनी और मेहनत की जरूरत है, ये कौन डिसाइड करता है? आपका टेस्ट सीरीज। तो टेस्ट सीरीज मैं इसीलिए जरूरी मानता हूँ, इसीलिए हम लोगों ने इसको लॉन्च करा है, क्योंकि आप अपनी तैयारी साथ साथ देखते चलो कि आप कहाँ तक लाई करते हो, किस लेवल पे हो, है ना। आपको टेस्ट करने आना चाहिए। पुराने बच्चे तो ऑलरेडी जानते हैं, उन्होंने ज्वाइन भी कर लिया, उन्हें बोलना नहीं है कुछ। जो नए बच्चे हैं उनके लिए इन्फॉर्मेशन है, तो पुराने वाले गुस्सा ना हो कि भैया आप सुनाते हो ज्ञान, ठीक है भाई, ज्ञान ही तो है, ज्ञान ही तो बांटना है, ठीक है। चलो तो सेवन पार्ट टेस्ट है इसमें, मतलब सिर्फ कुछ डेफिनेट सिलेबस का ही आएगा, जैसे कुछ तीन चार चैप्टर्स आपके फिजिक्स के हो गए, केमिस्ट्री साइंस के मतलब चार पांच चैप्टर हो गए, मैथ के चार पांच चैप्टर, फुल सिलेबस का नहीं। तो पार्ट टेस्ट का क्या मतलब है भाई कि जितना आप पढ़ते जाओगे, जैसे जैसे सिलेबस हम कंप्लीट कराते जाएंगे वैसे वैसे आपका टेस्ट सीरीज होती जाएगी। तो सिलेबस आपको हर टेस्ट सीरीज के पहले मिल जाता है, तो बी रिलैक्स फॉर दैट कि भैया हमको नहीं मिल पाएगा, हम कहाँ पाएंगे। एकदम रिलैक्स रहो भाई, तुम्हारे भाई लोग हैं, सब कुछ दे देंगे तुम्हें, ठीक है, एकदम रिलैक्स।
आग बंद करो, रिलैक्स, बस। चलो इसके बाद सेवन फुल टेस्ट है आपके भाई। सेवन फुल टेस्ट में क्या क्या चीजें मिलने वाली है भैया, तो जल्दी बता दीजिए। देखो फुल टेस्ट का मतलब पूरा सिलेबस बाबू, ठीक है, जितना भी आपका सिलेबस पढ़ाया गया होगा या फिर जितना भी सिलेबस NTSE में आता है, पूरा नाइन्थ हो टेंथ हो, सब कुछ इसमें पूछा जाने वाला है। समझ में आई बात? चलो अब ये कब तक एप्लीकेबल होगा, जैसे हमने एक्सपेक्ट करा है अभी तक कि आपके एग्जाम दिसंबर तक होने वाले हैं, तो ये जो टेस्ट सीरीज है आपका वो आपके साथ दिसंबर तक रहने वाला है, तो उसके लिए रिलैक्स रहो, टेंशन वाली बात नहीं। तो सेट मैट दोनों चलेगा, ये तो इतने पे तो तुम फाइट करने लगोगे भैया, एक दे रहे हो आप, ठीक है। ऑलरेडी दो टेस्ट आपके फ्री हो चुके हैं, ठीक है, एक कल हुआ था, एक फर्स्ट ऑफ अगस्त को हुआ था, ठीक है। तो अब सारे बच्चे 25 जुलाई से पहले इसको ज्वाइन कर लें, तभी फील आएगा, तभी मजा आएगा, तभी आप ज्यादा से ज्यादा अपने आप को परफॉर्म कर पाओगे। अब भैया हम कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, तो डाउनलोड Rankers लाइव ऐप, जब डाउनलोड करने जाओगे तो Rankers जेई लिखा होगा, इंस्टॉल कर लेना। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि भाई आपको कैटेगरी जरूर सेलेक्ट करनी है कि आप NTSE पढ़ने जा रहे हो, जेई नहीं, तो वहाँ जेई को हटा के NTSE सेलेक्ट कर लेना बाबू, ठीक है, क्योंकि अल्टरनेट वहाँ जो मेन डिस्प्ले है वो आपकी जेई की ही खुलेगी, तो you must have to choose NTSE only because ये टेस्ट सीरीज आपको NTSE में ही मिलने वाला है, ठीक है। अब आपके लिए इतनी मेहनत हो रही है तो आप हमारे लिए कुछ काम कर देना, that is two double nine payment आपको करनी होगी, उसके बाद आप सारी चीजें एक्सेस कर पाओगे, ठीक है। चलो भाई, तो मैंने कुछ प्रॉब्लम्स दिए थे दो, उसको फटाफट से करते हैं, उसके बाद आगे वाली चीजें करते हैं जल्दी जल्दी। फास्ट रहेंगी चीजें बाबू, सुन लो ध्यान से पहले ही कि फास्ट रहनी है, because आपको भाई ज्यादा चीजें कंटेंट दे पाऊं, ज्यादा चीजें आज देना है, आज खत्म भी कर देंगे हम चैप्टर को, कल प्रैक्टिस सेशन करने वाले हैं, फुल प्रैक्टिस सेशन, ठीक है। चलो, क्योंकि अब सिलेबस जल्दी जल्दी करना है तो चीजें थोड़ी फास्ट होंगी, ज्यादा बातचीत नहीं, ठीक है ना। मजा बस तुम्हें पढ़ाई में आना चाहिए, बातचीत क्या है, बातचीत तो हम कभी एक दिन लाइव सेशन रख के भी कर लेंगे, ठीक है। The net resistance between P and Q बताना है आपको, तो पहला काम क्या करोगे आप, पहले दोनों पॉइंट को खोजोगे जिन पॉइंट्स के बीच में बताना है, बिल्कुल सही किया काम आपने भैया। अब यहाँ से करंट फ्लो करेगा, यहाँ पे एक पाथ यहाँ पे डिवाइड हो गया, एक पाथ इधर डिवाइड हो गया, चलो पैरेलल कॉम्बिनेशन दिख गया कि नहीं। देखो मैंने स्टार्टिंग से ही बोला जहां पे भी पाथ आपको डिवाइड हो जाए पैरेलल कॉम्बिनेशन पक्का यहाँ आने वाला है, दिमाग को अपने ये चीज अपने दिमाग में बैठा लो। फिर यहाँ पे गया, इसके बाद फिर से दो रास्ते हो गए, एक ये हो गया, एक ये हो गया, यहाँ पे फिर से पैरेलल कॉम्बिनेशन आने वाला है, बिल्कुल आएगा, मैं दिखाऊंगा कैसे आएगा, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पे गया, नो पार्ट डिवाइड, यहाँ पे गया, ठीक है, यहाँ पे गया, अब एक पार्ट डिवाइड, लेकिन गधा एक बात तो ध्यान तुम दिए ही नहीं कि ये वाला जो कनेक्टेड है वो किससे, वायर से, तो ये पूरी की सर्किट पूरी पूरी क्या हो गई, खत्म।
कभी भी अगर दो किसी सर्किट के दोनों एंड के बीच में अगर वायर कनेक्टेड हो तो इट मींस दोनों का पोटेंशियल सेम है। अगर पोटेंशियल सेम है तो उसमें करंट जाएगा ही नहीं, ठीक है। तो वायर का सिंपल सा मतलब है कि कोई अगर एक वायर है उस पर कितने भी पॉइंट्स पे तुम कोई भी पॉइंट सेलेक्ट कर लोगे, सबका पोटेंशियल क्या होने वाला है, सेम होने वाला है। तो सिंपल सी बात, आप डायरेक्ट उस सर्किट को काट के हटा दोगे कि you are useless for me, मैं तुम्हारा कोई काम नहीं मुझे, ठीक है, मुझे छोड़ के तुम चले जाओ वाला गाना सुने हो ना, तो वही काम है, ये छोड़ के चले जाओ, ठीक है, खत्म काम। अब इसके बाद अब बचा क्या, ये करंट यहाँ आएगा, ये वाला भी यहाँ आके यहाँ मर्ज हो जाएंगे दोनों, फिर ये दोनों मिलके मर्ज हो गया यहाँ। अब देखो सॉल्व कैसे करते हैं, तो पहले दूर वाले पॉइंट से शुरू करो। सबसे दूर वाला पॉइंट कॉमन पॉइंट ये है और ये है, ठीक है, मान लेते हैं ये पॉइंट ए है और पॉइंट बी है। तो ए और पॉइंट बी के बीच में दो सर्किट है, एक तो ये रजिस्टर है, बाकी ये वाला कॉम्बिनेशन। तो चार रजिस्टर है, चारों क्या है सीरीज में, कौन कौन से, वन ओम वाला, टू ओम वाला और थ्री ओम एंड फोर ओम। तो चारों का रेजिस्टेंस इक्विवेलेंस निकालोगे, सीरीज में है चारों जुड़ जाएंगे, तीन एक चार तीन तीन छह दस ओम आ जाएगा आपका रेजिस्टेंस। तो अब इसकी सर्किट को बना लेते हैं, ये P है आपका, ठीक है, ये एक रेजिस्टेंस है दैट इज, ये हो गया आपका क्या Q, ये हो गया P, और एक रेजिस्टेंस ये रहा आपका दैट इज, ये भी टेन ओम का है, ये भी टेन ओम का है, एक और रेजिस्टेंस हम उन चारों को हटा के ला देंगे दैट इज टेन ओम. तो आप देख सकते हो तीनों क्या है, पैरेलल है P और Q के बीच में। तो आर इक्विवेलेंस जो इस केस में आएगा फाइनल, वो क्या आ जाएगा टेन बाई थ्री ओम, क्योंकि तीनों का रेजिस्टेंस क्या है टेन है। कोई ऑप्शन क्लिक करा क्या भाई, कोई ऑप्शन दिख रहा है क्या? दिख रहा है तो फटाफट से टिक मार के हटो। आंसर किए कितने लोगों ने किया था भाई, जल्दी जल्दी देखो, है ना, कर तो रहे हो ना, किए थे कि नहीं होमवर्क? कुछ ही बच्चे किए थे मुझे लगता है, मैंने चेक नहीं करा था उतना अच्छे से। अगर किया था तुमने तो वेरी वेरी कंग्रेचुलेशंस एंड बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहे हो भाई, कीप इट अप, ठीक है। और जो गधे हैं भाई मेहनत करो, ठीक है, मेहनत करो, क्योंकि बिना मेहनत के जिंदगी में कुछ भी नहीं मिलने वाला। सो प्लीज मेहनत स्टार्ट करो। चलो दूसरे प्रॉब्लम की तरफ चलते हैं। एक प्रॉब्लम ये भी था, इसमें क्या बोला था मैंने, सिंपल से आपसे पूछा था क्या ए और बी पॉइंट के बीच का इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस, तो पॉइंट ए ये है और पॉइंट बी ये है। जो थोड़ा सा बच्चा तेज था उसने क्या किया, नोटिस कर लिया कि ए और बी के बीच में तो एक वायर लगा है भैया, तो पोटेंशियल सेम है, तो ये पूरी सर्किट क्या हो गई हमारे लिए, वेस्ट हो गई, ठीक है, वेस्ट हो गई, ठीक है। अब जैसे तुम पढ़ने वाले बच्चे हो तो तुम्हारे लिए दो दुनिया की मोह माया खत्म, तो वैसे ही जब तुम डायरेक्ट वायर से कनेक्टेड तुम्हारे लिए मोह माया खत्म। अभी तुमको फ्री में आईआईटी दे दिया जाए तो तुम खत्म, हम पढ़ाई नहीं करेंगे, टाटा, ठीक है, खत्म, हम नहीं पढ़ाई करेंगे अब। तो वही वाला केस है कि इसको डायरेक्ट ही वायर दे दिया, पोटेंशियल सेम दे दिया गया, पोटेंशियल डिफरेंस ही नहीं क्रिएट हुआ, खत्म। तो रेजिस्टेंस इक्विवेलेंस क्या आ जाएगा, जीरो। जब कोई सर्किट ही नहीं है तो क्या आ जाएगा भाई, जीरो, सिंपल सी बात, खत्म। चलो अब आज मेन टॉपिक स्टार्ट करते हैं जो हमें आज पढ़ना है एग्जैक्टली। तो देखो करंट के बेसिकली तीन चार इफेक्ट होते हैं, हमें दो ही पढ़ना है, दो ही जानना है, उससे ज्यादा हमें नहीं जानना है। तो अगर ये करंट है भाई, ठीक है, करंट है, तो एक तो हम यहाँ अभी पढ़ने वाले हैं that is heating effect, heating effect. एक और इफेक्ट इसका जिस जो हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे दैट इज मैग्नेटिक इफेक्ट, ठीक है। करंट क्या करता है, कैसे प्रोड्यूस होता है भाई, चार्ज फ्लो होता है तो करंट प्रोड्यूस होता है। मतलब चार्ज का बाप कौन है, अरे करंट का बाप कौन है, चार्ज। अब चार्ज का बेटा कौन है भाई, करंट, ठीक है, करंट। और करंट का बेटा कौन है, magnetic effect and heating effect, ठीक है, magnetic effect and heating effect. मतलब चार्ज के फ्लोटेशन से करंट फ्लो प्रोड्यूस होगा और प्रोड्यूस करंट के प्रोडक्शन से क्या होगा, करंट के फ्लोटेशन से क्या होगा, मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस हो रहा है। तो समझ सकते हो ना सीक्वेंस कि चार्ज के मोशन से करंट आया और करंट के मोशन से क्या आता है, मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस होता है। ये अगले चैप्टर में हम पढ़ के रहेंगे, हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, हम इस चीज को पढ़ के रहेंगे, ठीक है। चलो तो यहाँ पे देखो Heating इफेक्ट, ये सारी चीजें प्रैक्टिकल देखी गई हैं, आप घर में भी देख सकते हो कि जब फैन आप चलाते हो, फैन की बात कर लो, बल्ब की बात कर लो, बल्ब कभी देखे हो जब एक घंटे जलाने के बाद तुम उसको उतारने जाओगे तो हीट होता है, वो बाहर से दिखता है ना, क्यों? क्योंकि जब हम अपना इलेक्ट्रिक करंट किसी कंडक्टर में फ्लो कराते हैं तो उस कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन क्या होने लगते हैं भाई, लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ ड्रिफ्ट होने लगते हैं। जैसे यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन है वो क्या हो रहा है, ड्रिफ्ट हो रहा है, ये क्या था, लो पोटेंशियल, और ये क्या था, हाई पोटेंशियल। अब पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा तभी मेरे बाबू क्या होगा, करंट फ्लो करेगा। तो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल मतलब पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हुआ, तो इलेक्ट्रॉन क्या होगा, ये ड्रिफ्ट करने लगेगा लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ। क्लियर है क्या ये बात, क्लियर है? ये बात मैंने पीछे भी पढ़ा रखी है कि इलेक्ट्रॉन क्या होता है, लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल। हाई पोटेंशियल का मतलब सिंपल सा है पॉजिटिव साइन, और पॉजिटिव साइन का मतलब क्या है भाई कि इलेक्ट्रॉन की कमी, नेगेटिव की कमी, तो पॉजिटिव नेगेटिव मिलके क्या होते हैं, जीरो। जैसे ह्यूमन होता है जब तक उसका दिमाग खाली होता है कुछ भी करता रहता है, कुछ भी सोचता है, लेकिन ज्ञानी पुरुष को देखोगे वो कुछ नहीं बोलता। क्यों? क्योंकि पहले वो पॉजिटिव था, खाली था, उसके पास कोई कुछ नहीं था, कोई दिमाग नहीं था, कोई नॉलेज नहीं था। जैसे उसके पास नॉलेज आ गई तो वो सारी चीजें जानता है कि ये पॉजिटिव चीजें हैं या निगेटिव, तो वो ज्यादा इंटरफेयर नहीं करता, ज्यादा चीजें नहीं बोलता। लाइक मी, लाइक मी, मैं ज्यादा चीजें नहीं बोलता हूँ, कम बोलता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि हर चीज के दो पहलू हैं, तो कौन सा करेक्ट है और कौन सा रॉन्ग। तो तुम्हें भी वही करना है, तुम्हें भी क्या बनना है, न्यूट्रल बनना है, कोई हाई पोटेंशियल या फिर लो पोटेंशियल पर नहीं। सारे लोग बोलते हैं ना हाई एनर्जी मुझे चाहिए, हाई एनर्जी। हर एनर्जी वाला जिसके पास एनर्जी होता है वो क्या होता है, अनस्टेबल। तो तुम अनस्टेबल रहना चाहते हो क्या जिंदगी में कि भैया मैं हमेशा अनस्टेबल रहना चाहता हूं?
तो अगर अनस्टेबल है ना तो you must have high energy, तुम्हारे पास हाई एनर्जी होनी चाहिए। जिसके पास लो एनर्जी वो तो वैसे ही अनस्टेबल है भाई, वो तो वैसे ही परेशान है, हमको कुछ मिल जाए, ठीक है, तुम लोगों की तरह कम कम नॉलेज है भाई, कम पोटेंशियल पे हो, ठीक है। तो हाई पोटेंशियल वाले कहाँ जाएंगे, खड़े रहेंगे। लो पोटेंशियल जिनके कम नॉलेज है वो कहाँ जाएंगे, हाई पोटेंशियल के पास। जैसे मेरा हाई पोटेंशियल है, हाई नॉलेज है मेरे पास, ठीक है। देखो पोटेंशियल का सिंपल सा मतलब है कि किस टर्म में तुम बात कर रहे हो। जैसे नॉलेज की बात करूं तो I have more knowledge, तो मतलब मोर पोटेंशियल है, ठीक है, मोर पोटेंशियल। मैं तुम्हें ज्ञान, क्षमता ज्यादा है मेरी तुम्हें ज्ञान देने की, बिकॉज मैंने वो सारी चीजें पढ़ रखी हैं। तो पोटेंशियल का सीधा मतलब क्या भाई, क्षमता, ठीक है। हमने देखा है ना कि एक चार्ज के कारण पोटेंशियल, तो उसका सिंपल सा मतलब है कितना रजिस्ट कर सकता है, कितना फोर्स लगा सकता है। अब तुम उसके खिलाफ जा रहे हो क्या अपने चार्ज को प्लेस करने, तो तुमको उसके अगेंस्ट कितना वर्क डन करना होगा, यही क्या होता है पोटेंशियल। और पोटेंशियल को किसी और टर्म में तुम डिफाइन नहीं कर सकते हो। एक बच्चे ने बोला था कि इसको पोटेंशियल के अलावा डिफाइन करिए, वर्क डन के अलावा, तो बाबू और कोई आपका है ही नहीं अल्टरनेट, ठीक है। चलो, तो इलेक्ट्रॉन यहां से यहां जाएगा। अब कंडक्टर के पास तो दोनों चार्ज होते हैं भाई, पॉजिटिव आयन भी होता है, निगेटिव आयन भी होता है, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो किससे टकराते हैं, पॉजिटिव आयन से टकराते हैं, और टकराव के कारण ही क्या होता है, हीट प्रोड्यूस होता है। कोलिजन के कारण इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन्स आपस में टकरा जाते हैं, पॉजिटिव चीजों से टकरा जाते हैं। तो जब टकराव होगा ना, टक्कर की वजह से क्या होता है, कंडक्टर हीट होने लगता है, ठीक है। तो जब कंडक्टर हीट होगा किसकी वजह से, करंट फ्लो हो रहा था, करंट फ्लो होने की वजह से इलेक्ट्रॉन ड्रिफ्ट हो रहा था, इलेक्ट्रॉन ड्रिफ्ट होने की वजह से कोलिजन हुआ, कोलिजन होने की वजह से क्या हुआ, हीट प्रोड्यूस हुआ उस कंडक्टर में। क्लियर है, क्लियर है कि कैसे हीट प्रोड्यूस हुआ भाई? हाँ बिल्कुल, चलो बहुत बढ़िया, समझ में आ रही भाई चीजें धीरे धीरे, ठीक है। तुम लोग पढ़ाई मेहनत कर रहे हो लग रहा है, अगर नहीं समझ में आ रही है भाई दिमाग खोलो, दिमाग। पहले तो तुम लोग सुबह सुबह उठ के खाना कम करो, ठीक है, बहुत खाते हो तुम लोग, पूरे देश का राशन तुम ही लोग के खाने में चला जाएगा, तो उसको कम करो, पढ़ाई पे ध्यान दो, ज्यादा ज्यादा चीजें फोकस पढ़ाई पे, समझ में आई बात। तो heating effect of current basically क्या है, सिंपल सी बात कि जब हम किसी कंडक्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करते हैं या फिर करंट उसमें फ्लो कराते हैं, तो करंट फ्लोटेशन का मेन प्रोसेस क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन लो पोटेंशियल से उठ के ड्रिफ्ट होके कहां चला जाता है, हाई पोटेंशियल पे, ठीक है। अब इसके बाद जब वो वहां जाने लगता है, ड्यू टू दैट करंट का फ्लोटेशन होता है, सिंपल सी बात। अब जब इलेक्ट्रॉन लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल पे गया तो वो टक्कर खाता है, पॉजिटिव आयन से खाता होगा या फिर खुद के इलेक्ट्रॉन से ही खा जाता होगा, सेम जाते में, ठीक है। तो ड्यू टू कोलिजन, देखो टकराव, क्योंकि उनका रैंडम मोशन होता है, कोई फिक्स मोशन नहीं होता है इलेक्ट्रॉन्स का, तो वो रैंडम इधर उधर जा रहे हैं, किसी से भी टक्कर खा सकते हैं। तो टक्कर खाने की वजह से क्या होता है, हीट प्रोड्यूस होता है हमारी कंडक्टर में। सो दैट्स वाई Electric current have another aspect that is heating effect, ठीक है। इलेक्ट्रिक करंट पास एक और इफेक्ट हो जाता है जो कि Heating इफेक्ट। इलेक्ट्रिक करंट के वजह से ही हम क्या करते हैं, हमारी बॉडी हीट होती है, ठीक है। ये सारी चीजें आपने देखी होंगी घर में कि चार्जर भी हीट हो जाता है। आप देखोगे चार्जर प्लग करके मोबाइल खोसोगे ना, जैसे मैंने यहाँ पे देखो खोस रखा है ये, तो ये हीट हो रहा था, ठीक है। अभी मुझे लग रहा है हल्का हल्का थोड़ा बहुत लग रहा है हीट, तो तुम्हें भी लगना चाहिए अपना। अब इसी चीज को जस्ट Heating इफेक्ट को हमारे जूल साहब थे, बहुत ही अच्छे भाई, इन्होंने अच्छा काम किया है। हम एनर्जी की यूनिट भी आज तक किसमें बताते हैं, जूल में। तो जूल साहब ने क्या करा कि और एक्सपेरिमेंट करा। इन्होंने क्या किया, एक कंडक्टर लिया, ठीक है, एक कंडक्टर, ये ऐसा कुछ कंडक्टर इन्होंने लिया। अब इसके क्रॉस पोटेंशियल एक डिफरेंस क्रिएट कर दिया, पोटेंशियल का सोर्स लगा दिया, ठीक है। तो इन्होंने कुछ मेजर किया कि जैसे जैसे पोटेंशियल बढ़ाएंगे भाई क्या होगा, इसका रेजिस्टेंस देखो फिक्स कर दें अगर, ठीक है, तो इसमें करंट जैसे जैसे आप, अ, पोटेंशियल बढ़ाते हो करंट भी बढ़ेगा। अब इन्होंने देखा कि जैसे जैसे करंट बढ़ रहा था उसके स्क्वायर के रेशियो में क्या हो रहा था, हीट भी इंक्रीज कर रहा था। मतलब heat is directly proportional to the square of current flown in conductor, ठीक है। अगर इसमें I current जा रहा है तो जो हीट उसमें प्रोड्यूस होगा वो उस करंट के स्क्वायर प्रोपोर्शनल होगा। ये सारी एक्सपेरिमेंटल बातें हैं, ठीक है, तो तुम ऐसे डायरेक्ट प्रूव नहीं कर सकते हो, ये सारी चीजें एक्सपेरिमेंट से ही आई हैं, तो तुम्हें उसको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। फिर उन्होंने देखा रेजिस्टेंस को वेरी करा के, पहले तो उन्होंने क्या किया, रेजिस्टेंस को कांस्टेंट रखा और वोल्टेज सोर्स को बढ़ाते गए तो करंट भी बढ़ता जाएगा। क्यों? ओम्स लॉ से जानते हो V is directly proportional to I, ठीक है, ये बात जानते हो ना बच्चा, जानते हो कि नहीं बाबू? V is directly proportional to I, तो उन्होंने V बढ़ाते गए तो I भी बढ़ता गया। पहली कंडीशन R कांस्टेंट रखे थे। दूसरी केस उन्होंने R की वैल्यू बढ़ाई, R की वैल्यू बढ़ाई तो फिर से हीट बढ़ने लगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के रिलेशन में। समझ में आई क्या? अब उन्होंने देखा कि जितनी देर तक वो करंट फ्लो कराते हैं, T is related to time, जितनी देर तक करंट फ्लो कराते हैं उतना ज्यादा बॉडी हीट होता है। जैसे तुम अपने घर में देखना, पंखा आधा घंटा चलाओगे तो थोड़ा सा हीट होता है, अब 24 घंटे के बाद फिर पंखे को टच करोगे बहुत तगड़ा गर्म होता है भाई साहब, ठीक है, बहुत तगड़ा गर्म होता है। तो वो भी उन्होंने देखा कि ये सारी चीजों पे भी करंट का जो हीट प्रोड्यूस करता है, इन तीनों बातों पे वो क्या करता है, डिपेंड करता है। पहला कि जितना ज्यादा करंट दोगे उतना ज्यादा वो क्या करेगा, हीट करेगा। और दूसरी चीज कि जितना ज्यादा उस तुम कंडक्टर का रेजिस्टेंस होगा, निकल ले लोगे अगर, कोबाल्ट ले लोगे, क्रोमियम ले लोगे, तो इनका हाई रेजिस्टेंस होता है काफी ज्यादा। बल्ब को देखो ना कितना हाई रेजिस्टेंस होता है, तो बीच में वो गैसेस भी भरी होती हैं, ठीक है, तो वो बात अलग होती है। तो जितना ज्यादा तुम हाई रेजिस्टिव मेटल लोगे उतना ज्यादा क्या होगा, उसमें हीट प्रोड्यूस होगा।
ठीक है। इसके बाद अब चाहे तो करंट और रेजिस्टेंस की बात खत्म करो, अब हम जितना देर तक करंट देंगे उतना ही ज्यादा हीट प्रोड्यूस। तो हीट किन किन बातों पे डिपेंड कर रहा है, पहला तो रहा किस पे, करंट पे डिपेंड कर रहा है। दूसरी बात कि कंडक्टर का रेजिस्टेंस कितना, उस पे भी डिपेंड कर रहा है। और तीसरी बात टाइम पे। तो तुम जानते हो कि फिजिक्स में इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के रिलेशन को हटाने के लिए हम कोई एक कांस्टेंट ले आते हैं, that is I square into R into मान लेते हैं ये टाइम टी है, तो एक के, के कोई कांस्टेंट के ले आते हैं, तो इलेक्ट्रिकल से ये के की वैल्यू वन आ जाती है, ठीक है। ये अपना एक्सपेरिमेंटल बेस से देखोगे तो के की वैल्यू वन आ जाती है। तो जो हीट डेसिपिएट इन कंडक्टर होता है that is I square into R into T, ये होता है क्या आपका heat dissipated in conductor due to electric current by Joule's law. Joule's law का सिंपल सा मतलब क्या है, heat dissipated in conductor is equal to I square into R into T, where I is current in conductor and R is resistance of conductor and T is time duration until the current is passed in conductor. ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। चलो अब भाई हीट है, हीट एनर्जी होती है, यूनिट क्या होगी, जूल ही होगी, जिसने दिया है उनके नाम पे ही रहेगी, तो इससे ज्यादा कोई, या फिर एम्पियर ओम कर सकते हो भाई कि ये एम्पियर है करंट का square into ohm into second, तो ये भी यूनिट हो सकती है। तो यूनिट निकालना तुम सीख लिया करो, ठीक है। एसआई यूनिट बेसिकली जूल ही होगी, ठीक है। क्लियर है क्या, क्लियर है क्या मुन्ना? चलो बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा काम करते हो तुम लोग, बहुत अच्छी पढ़ाई करते हो मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। तो भाई ह्यूमन हमारे पास क्या है कि ह्यूमन ब्रेन है, तो तुम्हें पता होगा अगर घर में तुम देखे हो कोई छोटी मोटी चीजें थोड़ी बहुत इधर उधर होती है तो तुम क्या करते हो, उसको सोचते हो कि कैसे इसको अलग करें। जैसे पेज है तो पेज से तुम लगते हो नाव बनाने, तुम्हारे पास जो तुम्हारा टैलेंट है उसको निकालने लगते हो। तो भाई ऐसे ही हमारे साइंटिस्ट भी हैं, ठीक है, जो हमारे थे आगे पूर्वज, हम लोग तो नहीं, अभी तो हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, पूर्वज जो थे हमारे वो बेसिकली क्या किए भाई, सिंपल सी बात उन्होंने क्या करा कि उन्हें एप्लीकेशन पता था, जूल जूल साहब ने तो बता ही दिया था कि इन इन बातों पे आपका हीट क्या होता है, प्रोड्यूस होता है, तो उन्होंने हीट से भी कुछ चीजें निकाल दी भाई, ठीक है, उन्होंने हीट से भी कुछ चीजें निकाल दी कि हीट का यूज करके हम काफी चीजें कर सकते हैं। जैसे पहली चीज क्या आई, इलेक्ट्रिक हीटर, उन्होंने करंट दिया हाई रेजिस्टिव, ठीक है, ये नाइक्रोम होता है, नाइक्रोम मेटल का ले लिया जो अपना ये वायर है, या फिर क्रोमियम का, ठीक है, ये क्या होते हैं, हाई रेजिस्टिव होते हैं, बहुत ज्यादा हाई रेजिस्टिव होते हैं। तो इन्होंने इसको हीटर के लिए जो अपना कंडक्टर लिया, इसको इस टाइप में अरेंज कर दिया कॉइल के फॉर्म में, आप देख लेना गूगल पे, ठीक है, कि हीटर किस टाइप का होता है, उसमें नाइक्रोम या क्रोमियम लगा दिया उन्होंने। अब इसके बाद हाई रेजिस्टेंस के कारण, ठीक है, हीट क्या है भाई, I square into R into T. तो पहली चीज आपको टाइम तो ज्यादा रखना ही है भाई, खाना बनाने जाओगे तो ज्यादा टाइम तक करंट फ्लो कराओगे। अब रेजिस्टेंस बहुत ही ज्यादा उन्होंने कर दिया, ठीक है, रेजिस्टेंस काफी ज्यादा कर दिया। तो ये सारे क्या है भाई, प्रैक्टिकल एप्लीकेशन जो हम देखते हैं जूल्स लॉ का या फिर हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट का, वो सारी चीजें हैं। और आई तो भाई ज्यादा रहना ही चाहिए, तुम्हें पता होगा कि हीटर अगर कम करंट होती है, कम लाइट, आप जानते हो ना जिस दिन कम लाइट आती है घर में हीटर नहीं चला पाते हैं, क्योंकि हीट वो प्रोड्यूस ही नहीं करता। नहीं चलाने, नहीं चला पाने का सिंपल सा मतलब है भाई कि वो हीट नहीं प्रोड्यूस करता। तो हीट नहीं प्रोड्यूस करने का मतलब कि हीट किन किन चीजों पे डिपेंड करता है, करंट पे डिपेंड करता है, आई पे, आर पे और टी पे। आर और टी तो सेम है भाई, कब तक तुम चला दो, बट I ही अगर नहीं है, मेन देखो मेजर सोर्स जो करंट प्रोडक्शन का होता है वो आई पे, बिकॉज I क्या है, स्क्वायर के टर्म में है। तो जिस दिन करंट कम होगा, अब रेजिस्टेंस कम होगा तो फिर भी चल जाएगा कि भाई ज्यादा टाइम तक हम दे देंगे तो बराबर हो जाएगा, बट अगर करंट ही नहीं है तुम्हारे पास तो तुम कहां से हीट प्रोड्यूस कर पाओगे। तो सिंपल सी बात है कि ये जब ज्यादा देर तक करंट देते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स कोलाइड करते हैं, due to that heat produce होता है और उस पर हम क्या करते हैं, खाना बना लेते हैं। सिंपल सी बात। या फिर रूम हीटर में तुमने देखा होगा जो वायर लगता है हमारा, ठीक है, वो भी क्या होता है, हीट होता है, ड्यू टू हीट, ठीक है, ड्यू टू हीट क्या होता है, रेड हो जाता है एकदम। देखते हो ना तुम, जैसे या तो आग में किसी चीज को गर्म करो या फिर दिस प्रोसेस से, इस प्रोसेस से कि हम पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर देते हैं, करंट देते हैं ज्यादा टाइम तक। अब तुमने देखा होगा इसको जब रूम हीटर, ये वाला तुमने ठंडियों में अगर तुम्हारे घर होगा तो तुम देखते होगे कि तीनों सारी चीजें जितनी भी हैं सारी चीजों को तुमने देखा होगा कि क्या होती है, धीरे धीरे हीट होती है। जैसे ही करंट देते हो तुरंत नहीं हीट हो जाती भाई, तुरंत नहीं, तुमने देखा होगा कि धीरे धीरे, इट मींस किस पे डिपेंड करती है वो, टाइम पे। समझ में आई बात कि टाइम पे धीरे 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 जैसे जैसे तुम उस पे करंट देते जाओगे वो क्या होती जाएगी, हीट होती जाएगी। तो समझ में आई कि ये एक्सपेरिमेंटल बेस्ड चीजें हैं जो आपको पढ़ाई जा रही है। क्लियर है? क्लियर है कि अब वायर आपने एक बार चूज कर लिया तो आर तो हमेशा सेम रहेगा ना उस वायर का, वो तो चेंज नहीं होने वाला। और करंट भी मान लो तुमने एक टाइम के लिए कांस्टेंट कर दिया, ठीक है, तुमने कांस्टेंट, अब क्या करंट वेरी थोड़ी कराते हो तुम घर में, जो तुम करंट देते हो वो तो सेम रहता है ना भाई, तो करंट भी सेम रहता है। तो मेजर जो हीटिंग के लिए काम आता है भाई, टाइम टू टाइम जो ज्यादा हीट होता है, ज्यादा हीट होता है, तो वो क्या होता है, वो टाइम ही होता है कि हीट को समय के साथ ज्यादा प्रोड्यूस करता है due to electric current. Clear है? तो देख लो भाई एप्लीकेशंस क्या क्या है। इलेक्ट्रिक हीटर हो गया, इलेक्ट्रिक आयरन, आयरन भी तुम देखते हो धीरे धीरे हीट होता है, वाटर हीटर हो गया, ठीक है, ये सारे किस प्रिंसिपल पे काम आते हैं, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के।
इलेक्ट्रिक बल्ब ग्लोज, ठीक है, जब बल्ब भी तुम देखोगे उसमें टंगस्टन का फिलामेंट लगा होता है, उसमें भी हीट होता है, जिसके कारण वो क्या करता है, लाइट प्रोड्यूस करता है, और उसमें हम नाइट्रोजन और काफी सारी गैसेस भी भरे होते हैं ऑर्गन रिलेटेड, ठीक है। तो वो सारी चीजें क्या है, अपना आपको एक लिमिट देने के लिए होती है कि उसके बाद फ्यूज ना हो। इलेक्ट्रिक फ्यूज भी आपने देखा होगा कि एक पतला सा वायर लगाते हैं हम, ठीक है, उसकी रेटिंग हम लोग देखते हैं वन एम्पियर होती है या फिर टू एम्पियर या फिर थ्री एम्पियर, तो ये सारी चीजें बाद में हम पढ़ लेंगे आगे धीरे धीरे, ठीक है। तो ये क्या होता है, इसकी एक कैपेसिटी होती है कि जो रेटिंग लिखी होगी उतनी ही कैपेसिटी होती है। अगर उससे ज्यादा करंट तुमने उसमें फ्लो करा दिया, जैसे अगर उसकी रेटिंग वन एम्पियर लिखी है, है ना, उसकी रेटिंग अगर वन एम्पियर लिखी है और तुमने क्या किया, दो एम्पियर करंट दे दिया, तो वो क्या होता है, गल जाता है। इलेक्ट्रिक फ्यूज का काम क्या है भाई, आपको बचाना, आपके लॉस से बचाना। अगर घर में मान लो तुम्हारे लाइट बल्ब है, उसको एक एम्पियर करंट ही चाहिए और तुम फ्लो करा रहे हो दो एम्पियर, तो बल्ब को फ्यूज होने से पहले ही आपका इलेक्ट्रिक फ्यूज जो होगा, जो आप फ्यूज देखो ना, एक पतला सा वायर लगा होता है, ऐसे होता है, इसके बाद यहाँ एक पतला सा वायर लगा होता है, वो हम प्लग इंसर्ट कर देते हैं, तो वो क्या होगा, वायर गल जाएगा तो करंट जाएगा ही नहीं अंदर, तो आपके जो बल्ब है वो बच जाते हैं। तो आपको लॉस से बचाने के लिए ही इलेक्ट्रिक फ्यूज का हमने क्या किया है, इन्वेंशन मैंने खुद किया है, मैं पर्सनली अपने घर में करता रहता हूँ, तो तुम भी कर सकते हो, it's not very tough task, ठीक है, कोई रॉकेट साइंस नहीं इसमें। चलो भाई, अब जो मेन बात आती है वर्क एनर्जी पावर, जिन बच्चों ने पढ़ा है उनको तो नहीं दिक्कत होगी, अब जिन बच्चों को नहीं पढ़ा है, जिन बच्चों ने, उनको जरूर दिक्कत होने वाली है। तो पावर जो हम वहां पे पढ़े थे भाई, क्या, work done per unit time, ठीक है, work done per unit time. अब देखो हमें क्या है भाई, एक कंडक्टर हमने लिया, या फिर मान लेते हैं ये हमने बल्ब कनेक्ट कर दिए हैं दो तीन, ठीक है। अब हमें अगर इस बल्ब को जलाना है तो इस बैटरी को वर्क करना होगा बिल्कुल, और वी पोटेंशियल की अगर बैटरी है तो इसको वर्क जरूर करना होगा, है कि नहीं, क्लियर है। इसको वर्क तो करना ही पड़ेगा, इसकी भाई हमें नीड है, इसको वर्क तो करना पड़ेगा, ठीक है। हाँ हाँ आ रहा हूं, ठीक है, चलो, तो वर्क तो करना ही पड़ेगा। अब अब जानते हो इसको जितना ज्यादा आप करंट, अब देखो सर्किट कोई भी लेते हो, घर पे ही हो चाहे जो हो, तो अगर हमें उस बल्ब को जलाना है तो कंटिन्यूअस करंट देना पड़ता है, है कि नहीं। अगर आप बैटरी से कोई सोर्स लगाते हो, इन्वर्टर ही पकड़ लो, ठीक है, इन्वर्टर ही ले लो घर में, तो आपको अगर घर में बल्ब जलाना है तो ऐसा नहीं कि मैं दो मिनट लेता हूं बैटरी से करंट, उसके बाद बंद करा देता हूं, है कि ये होता है क्या? नहीं, आप दो तीन घंटे बल्ब जलाते हो, अरे एक मिनट के लिए भी जलाओगे तो एक मिनट तो कंटिन्यूअस तुम्हें देना ही पड़ेगा करंट। तो कंटिन्यूअस करंट देने के लिए हम क्या करते हैं, बैटरी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी लेते रहते हैं। क्यों? क्योंकि हमें ये मेंटेन करना है कंटिन्यूटी, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल बैटरी जो होती है वो क्या करती है, वर्क करती है हमें किस लिए भाई, हमें चार्ज देने के लिए, इलेक्ट्रिकल एनर्जी देने के लिए। तो जो पावर होता है, ठीक है, तो जिस रेट से हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को यूज करते हैं, हम फ्रिज चलाते हैं भाई, फ्रिज क्या करती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को यूज करती है, बल्ब यूज करती है। तो पावर बेसिकली क्या होता है, electrical power that is energy dissipated या फिर वर्क डन बाय बैटरी भी बोल सकते हो कि जो बैटरी ने वर्क डन करा है।
वो एनर्जी डिसिपिएटेड या फिर कंज्यूम, दोनों बात एक है, अपॉन कितने टाइम में, यही क्या होता है आपका पावर, या फिर वर्क डन भी बोल सकते हो। ये वर्क डन कौन करता है भाई? बैटरी करता है, ठीक है, बैटरी ही काम कर रहा है ना आपको करंट देने के लिए। तो work done by battery per unit time या फिर एनर्जी जितना आप डेसिपिएट करते हो दोनों बराबर होगा। देखो जितना ये बैटरी आपको एनर्जी देगा, ठीक है, ये जितना देगा उतना ही तो बल्ब ये यूज करेगा। ये बात क्लियर है कि जितना ये बैटरी आपको वह एनर्जी देगा उतना ही तो बल्ब यूज करेगा। तो वही है, एनर्जी डेसिपिएटेड बाय बल्ब या फिर work done by battery upon time क्या होगा आपका पावर, ठीक है, पावर। और एनर्जी हमने अभी पढ़ा है क्या? नहीं पढ़ा है क्या? नहीं पढ़ा है, बिल्कुल पढ़ा है, बट मैं आगे उसको रिलेट कर दूंगा, ठीक है। तो पावर को यहीं अभी स्किप करते हैं, that is energy upon time, ठीक है, ये होती है क्या आपकी पावर, ठीक है, या फिर वर्क डन भी लिख सकते हो। तो अगर तुम्हें कहीं वर्क डन के टर्म में दिया होगा तो पावर अगर निकालना है तुम्हें कि तुम कितना पावर कंज्यूम कर रहे हो, ठीक है, हम देखते हैं ना कितना पावर, अरे बहुत पावर खाता है, बोलते हैं कि नहीं घर में, भाई ये बहुत पावर कंज्यूम करता है, तो इसका क्या मतलब, वो ज्यादा एनर्जी लेता है सेम टाइम में। दो अप्लायंसेस हैं तुम्हारे पास, एक टीवी होगी पुरानी टीवी और एक मान लेते हैं नई टीवी, एलईडी टीवी जो आती है भाई, तो हम बोलते हैं ना अरे बहुत ज्यादा पावर लेता है, इसका मतलब क्या है कि वो ज्यादा एनर्जी लेता है अपने आप को चलाने में, वो ज्यादा एनर्जी खर्च करता है सेम टाइम में सेम काम करने के लिए, सेम डिस्प्ले दिखाने के लिए, ठीक है। तो एलईडीज जो बनाई गई हैं वो लेस इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज करती हैं in compare to previous version of TVs, ठीक है। जो पहले आती थी भाई इतनी बड़ी बड़ी, तुम्हारे घर में थी कि नहीं? अब तो इतनी बड़ी छोटी छोटी आने लगी, पहले इतनी बड़ी बड़ी टीवीज आती थी, बहुत इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम करती थी, ठीक है। चलो अब भाई अब बात कर लेते हैं कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी की भी तो बात करनी चाहिए, ठीक है। तो देखो अब एनर्जी भाई, जैसे मैंने अगर ये बल्ब लगा रखा है तो मैं बोलूंगा ये बल्ब कितना एनर्जी खर्च करेगा, तो ये क्या होगा, जैसे अभी पावर हमने पढ़ रखा है भाई, पावर क्या होता था, देखो पावर होता था एनर्जी डेसिपिएटेड या फिर energy consume per unit time. तो अब अगर एनर्जी ही तुमसे बोल दिया जाए निकालने के लिए, तो एनर्जी क्या होगा, power consume by bulb in T time, यही तो होगा, यही तो होगा भाई। समझ में आया कि एनर्जी क्या होगा, पावर इनटू टाइम। और पावर हमने पढ़ रखा है कि energy dissipated by any electrical appliances हो सकता है, बल्ब लगाओ तुम, फ्रिज लगाओ, कुछ भी लगा सकते हो, तो वो कितना एनर्जी यूज कर रहा है टी टाइम में, वही क्या होता है आपका पावर उस अप्लायंसेस का, ठीक है। तो यहाँ पे डेफिनेशन भी देख लो, the total energy supplied by the source of EMF. ये क्या है भाई, सोर्स ऑफ ईएमएफ ही तो है।
है ना, सोर्स ऑफ ईएमएफ ही तो है भाई। In order to maintain the electric current in circuit is in given time is called electrical energy, ठीक है। तो ये क्या देगा आपको, ये क्या देगा भाई, एनर्जी सप्लाई करेगा। मैंने बोला था अभी यहाँ पे भी आपको समझाया था कि ये इसमें आप करंट को सेम रखना चाहते हो भाई, आप अगर बल्ब जलाओगे एक घंटे के लिए जलाओ या फिर दो घंटे के लिए, तो आपको करंट तो सेम रखना है। ऐसा नहीं कि मैं पहले पांच एम्पियर ले रहा था, बाद में भैया मुझे अब कम चाहिए, मुझे अब मैं दो एम्पियर लूंगा, तो ऐसा काम नहीं करोगे। आप एक कांस्टेंट करंट फ्लो करोगे, आपको कांस्टेंट बल्ब की रोशनी चाहिए, बीच बीच में वेरी कराने के लिए क्यों आप परेशान होगे। तो वो कांस्टेंट करंट को मेंटेन करने के लिए, आई को मेंटेन करने के लिए बैटरी क्या करती है, अपने तरफ से एनर्जी प्रोवाइड करते रहती है कॉन्टिन्यूअस। वही एनर्जी जो होती है वो इलेक्ट्रिकल पावर होती है, ठीक है। तो basically the total energy supplied by the source of EMF या फिर पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है, in order to maintain the electric current in circuit in given time, ठीक है, किसी फिक्स टाइम के लिए अगर तुम्हें निकालना है तो वो पावर कितना कंज्यूम हुआ इनटू टाइम हो जाती है। अब यहां पे मैंने बोला कि पावर क्या है भाई, वर्क डन अपॉन टाइम। तो एक बात क्या तुम्हें ध्यान है, जब तुमने वर्क डन देखा था, पोटेंशियल तुमने निकाला था, पोटेंशियल डिफरेंस निकाला था, तो वहां पे वर्क डन क्या होता था भाई, वर्क डन देख लेते हैं थोड़ा सा। Work done is equal to potential into, ठीक है, इनटू चार्ज। ये पढ़ा था क्या तुमने कि जो पोटेंशियल डिफरेंस होता था वो क्या होता, किसी चार्ज को एक पोटेंशियल डिफरेंस से दूसरे पोटेंशियल डिफरेंस तक ले जाने में हम जो वर्क करते थे वही तो हमारा पोटेंशियल डिफरेंस होता था। जैसे V is equal to W by Q, यही तो याद होता था ना, इस फॉर्मेट में याद हो तो यही समझ लो। Q को हमने क्या करा, इधर V की तरफ भेज दिया, ठीक है। तो वर्क डन तुम्हें पता है, तो पावर निकल जाएगा क्या, बिल्कुल V into Q हो जाएगा। और ये क्या होता है, अपॉन टाइम। तो Q by T क्या होता है, Q by T, Q by T किसी को याद है क्या, power is equal to voltage of source into current flown in the circuit. ये क्या होता है, यही तो होता है पावर। समझ में आया? अगर सर्किट में तुम्हारे करंट आई फ्लो कर रहा है, ठीक है, अगर सर्किट में करंट आई फ्लो कर रहा है और तुमने सोर्स V लगा रखा है, तो पावर सप्लाइड इन सर्किट क्या होगा, V into आई। और इसको अगर तुम तोड़ना चाहते हो कि भाई मैं और इसको डीप में जानना चाहता हूं, तो ओम्स लॉ को यूज करो इसको और एक्सप्लेन करने में। देखो जैसे V is equal to I R, तो V की वैल्यू एक बार पुट कर लो I R, तो पावर की वैल्यू क्या आएगी, एक बार I square into R आ जाएगी, या फिर तुम रिप्लेस कर लो I की वैल्यू, तो P is equal to V square by R आ जाएगी। तो सबके अलग अलग यूज है। इसका यूज कहाँ है भाई, आप जब सीरीज में कनेक्ट करोगे करंट कांस्टेंट हो जाएगा, तब रेजिस्टेंस के टर्म में पावर को हम कंपेयर करेंगे। यहाँ पे जब तुम पैरेलल में कंपेयर करना चाहोगे वोल्टेज क्या हो जाएगा सेम, तो रेजिस्टेंस डिसाइडिंग फैक्टर होगा फॉर पावर।
ठीक है। और तीसरा फार्मूला क्या है, P is equal to V into I। जब तुम्हें किसी सर्किट में वोल्टेज दे रखा होगा और उसमें करंट दे रखा होगा तब पावर के लिए क्या करोगे तुम, यहां से यूज करोगे। तो तीन फॉर्मूले हैं, तीनों को नोट कर लो। पहला क्या है, P is equal to I square into R। दूसरा क्या है, P is equal to V square by R, ठीक है। तीसरा क्या है भाई, P is equal to V into I, ठीक है। क्लियर है। चलो आगे वाली बात कर लेते हैं भाई, इलेक्ट्रिकल एनर्जी भी क्लियर है हमारी। अब इसके बाद जो पावर वोल्टेज रेटिंग होती है वो क्या, आपने देखा होगा आपके घर पे लिखा होता है हर बल्ब में, जैसा आपने कोई अगर बल्ब लिया है, ये ये ऐसा बल्ब लिया है तुमने, ठीक है भाई। देखो तो पावर वोल्टेज रेटिंग जैसे तुम बल्ब लेते हो जब, तो इस पे लिखा होता है एक चीज कि ये 220 वोल्ट और क्या लिखा होता है 100 वॉट, ये लिखा होता है क्या, कभी देखे हो क्या? हो सकता है वॉट 60 वॉट लिखा हो या फिर उससे भी कम लिखा हो, तो कुछ भी लिखा हो सकता है वो अपने ठीक है। तो भाई ये देखे हो कि नहीं, अब हो सकता है कि आपका ये पोटेंशियल चेंज करके ये 60 वॉट का दे दे। तो इसका मेजर मतलब क्या है कि जो आपकी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस पर रेटिंग दी हुई होती है, इसका सिंपल सा मतलब है कि इसका क्या होता है भाई, पहली चीज कि रेजिस्टेंस तो आप फिक्स कर देते हो, ठीक है, जो बेसिक चीज है कि रेजिस्टेंस तो फिक्स। अब एक बार तुमने कोई इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस ले लिया, हो सकता है कि प्रेस ले लो, ठीक है, आयरन ले लो जो तुम लेते हो घर में, ये वाला, उस पर भी देखोगे कुछ ना कुछ रेटिंग लिखी हुई होती है, तो उसके अब रेजिस्टेंस तो फिक्स है भाई, वो तो तुम बदल नहीं रहे हो, क्योंकि एक बार जो कंडक्टर लग गया वो तो बदलेगा नहीं, वो तो सेम ही रहने वाला है। तो व्हाट इट मीन्स कि भाई आप जब इस कंडक्टर में या फिर इस अप्लायंसेस में 220 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस लगाओगे तो ये कितना पावर कंज्यूम करेगा, दैट इज 100 वॉट. समझ में आई बात, 100 वॉट पावर कंज्यूम करेगा। समझ में आया कि जब आप इतना पोटेंशियल ड्रॉप उसके क्रॉस लगाओगे तो इतना पावर वो कंज्यूम करने वाला है, क्योंकि P is equal to V square by R है कि नहीं। अब R क्या है आपका, कांस्टेंट है, और जब आप पोटेंशियल कितना दे दोगे, 220 दे दोगे, तो ये पावर की वैल्यू क्या हो जाएगी, 100 वॉट। अब अगर तुम्हें यहां से उस अप्लायंसेस का रेजिस्टेंस निकालना है तो बिल्कुल निकाल सकते हो। कैसे बाबू, देखो ध्यान से, ये कैसे आएगा, 220 का स्क्वायर कर दोगे, ये 220 का स्क्वायर हो गया अपॉन 100 पावर, ये कट गया, ये कट गया, तो ये 22 गुणे 22 आ जाएगा क्या, बिल्कुल। और ये क्या हो जाएगा आपका ओम में रेजिस्टेंस। समझ में आई बात कि जो आपकी आ, कोई भी डिवाइस दी है आपको, अगर उसका वोल्टेज दिया गया है और उसका पावर दिया गया है, तो आप अगर 220 वोल्ट का सोर्स लगाते हो उस इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को चलाने के लिए, जो आप करंट फ्लो करा रहे हो, जो आपके घर में बिजली आ रही है, उसका पोटेंशियल डिफरेंस अगर 220 वोल्ट है, तब आपका जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंस होगा वो इतना वॉट प्रोड्यूस करेगा। अब हो सकता है तुम्हें करंट पूछ दिया जाए कितना करंट किसमें जा रहा हो, तो P is equal to V I कर दोगे, I तुम्हें पता लगाना है, पावर तुम्हें पता है कि 100 वॉट होने वाला है, तो I की वैल्यू निकल जाएगी क्या, बिल्कुल निकल जाएगी।
ठीक है, आई की वैल्यू क्या आएगी तुम्हारी, पी बाई वी आ जाएगी, ठीक है। तो वन बाई ये अपॉन में हो जाएगा, जस्ट रिवर्स। समझ में आई बात? चलो बहुत ही बढ़िया, एक बटा एक बटा बाईस शायद आएगा, दस बटा बाईस आ जाएगा आई। तो मतलब इतना करंट वो चाहिए उसको। अगर तुम उससे ज्यादा करंट देते हो, जैसे मान लेते हैं यहाँ पे तुम्हें इतना चीजें गिवन थी, अब यहाँ से अगर मैं बोलूं बाबू तुम करंट निकाल के मुझे दिखा दो कितना आएगा करंट, तो तुमने क्या किया, जल्दी जल्दी इस कैलकुलेशन को सॉल्व किया, पावर की वैल्यू सौ कर दी तुमने और वोल्टेज की वैल्यू 220 कर दी, इंटू आई कर दिया, ये कैंसिल आउट, ठीक है, और ये भी कैंसिल आउट, कितना फाइव अपॉन इलेवन, तो आई की वैल्यू क्या आ गई, 0.4 के आसपास आएगी एम्पियर में। इट मींस अगर इससे ज्यादा करंट तुम दे रहे हो उस अप्लायंसेस को 0.4 से, तो क्या होगा, वो चल जाएगा। देखते हो ना बल्ब क्यों फ्यूज होता है, बल्ब जो फ्यूज होता है उसका सिंपल सा मतलब है कि जो तुम करंट दे रहे हो, जो तुम पोटेंशियल डिफरेंस दे रहे हो, वो उसके औकात से ज्यादा दे रहे हो, ठीक है। बल्ब फ्यूज होता है, इसका क्या मतलब भाई, करंट उसको चाहिए था एक एम्पियर, ठीक है, करंट चाहिए था एक एम्पियर, अब तुम दो दोगे 1.5 एम्पियर, तो भाई इसकी कैपेसिटी ही नहीं है उतनी। तो रेटिंग देने का क्या मतलब है, सिंपल सा मतलब है कि आप बल्ब की कैपेसिटी बताता है वो कि कितनी कैपेसिटी है आपके बल्ब की। समझ में आई बात, क्लियर है क्या? इतना क्लियर है कि आपकी कैपेसिटी डिसाइड की जाती है, जो रेटिंग दी जाती है वो उस बल्ब की कैपेसिटी बताती है कि इतना वॉट कंज्यूम करेगा, इतना वोल्टेज लगाने पे, या फिर इतना करंट ये सह सकता है मैक्सिमम। तो समझ में आई बात? हो सकता है सबका अलग-अलग होगा, सारी डिवाइसेस पर अलग-अलग लिखा रहता है, वो आपको दिया जाता है, ठीक है। तो आपसे दिया जाएगा अगर कभी, तो आप वहां से रेजिस्टेंस निकाल सकते हो, करंट निकाल सकते हो मैक्सिमम, और क्या निकाल सकते हो, बस इतनी चीजें तो है यार, उससे ज्यादा है क्या। पावर में वी, आई और आर ई तो यूज होता है, वी तो तुम्हें पता ही है क्योंकि वो ऑलरेडी रेटिंग में दिया होगा, ठीक है। चलो अब आगे की बात कर लेते हैं भाई इलेक्ट्रिकल बल्ब की। तो इसकी रेटिंग मोस्टली जो पहले आती थी वो 200 वोल्ट आती थी और 100 वॉट आता था, अब तो वॉट कम हो गया है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल बल्ब का सिंपल सा क्या होता है भाई, ये अपना क्या होता है, मेटल होता है, टंगस्टन, ठीक है। अब इसके क्रॉस क्या करते हो तुम, जब करंट का यहाँ से फ्लो कराते हो, पोटेंशियल ड्रॉप लगाते हो यहाँ, तो इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, कोलाइड होने लगते हैं, ठीक है, पॉजिटिव आयन से, due to that heat produce होता है, और इसमें क्या गैस भरी होती है अपनी, ठीक है, नाइट्रोजन है ना, गैस भरी होती है, जिसके कारण वो लाइट प्रोड्यूस करता है। देखो पहली बात कि वो हीट प्रोड्यूस करता है, हीट प्रोड्यूस करने के कारण वो लाइट भी दे देता है। तो बल्ब का सीधा सा मतलब क्या है, लाइट से रिलेटेड, ठीक है। तो देखो यहाँ बेसिकली नाइट्रोजन या फिर ऑर्गन भरा होता है, ठीक है। जो इलेक्ट्रिक बल्ब है उसका मेन देखो जो मेन स्रोत होता है जो समझने की, वो कहाँ से आता है, जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग, ठीक है, जो उन्होंने दिया था, या फिर हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट से भी जो मेन आप क्या बोल सकते हो यार, प्रॉपर्टी बोल सकते हो कि मेन एप्लीकेशन जो होता है उसका, वो वहाँ से। अब देखो यहाँ पे जब बल्ब, ये क्या है, टंगस्टन का भरा है, ठीक है, टंगस्टन का, तो लगभग इसकी 3300 से 3400 के आसपास डिग्री सेंटीग्रेड पे मेल्टिंग पॉइंट होती है, मतलब इतना ज्यादा हीट होगा तब वो मेल्ट करेगा, वो टूट जाता है वो अलग बात है, ठीक है। अब देखो कंस्ट्रक्शन समझो, अब इसके बाद ये जो आपका पैकिंग की गई रहती है इसमें क्या भरता है, आर्गन भरा होता है और नाइट्रोजन, ताकि ये जल्दी हीट होके डिस्ट्रॉय ना हो जाए, ठीक है। तो वो प्रिवेंशन के लिए भरी होती है कि कूल रहे थोड़ा, मतलब डिस्ट्रॉय कैपेसिटी को बचाने के लिए। तब यहाँ से जब पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा, करंट जाएगा, इलेक्ट्रॉन्स कोलाइड करेंगे, हीट प्रोड्यूस होगा। तो जो मोस्ट इफेक्ट, देखो इलेक्ट्रिक बल्ब में जो मोस्ट हमारा एनर्जी यूज होती है, जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी जाती है वो हीट में ही यूज होती है, बट सम पार्ट, जो कुछ पार्ट होते हैं वही क्या होती है, लाइट को प्रोड्यूस करने में यूज हो पाती है। तो आप देखते हो कि जो पहले के पुराने बल्ब आते थे बहुत ज्यादा बिजली खर्च करते थे, क्यों? क्योंकि वो एनर्जी को दो पार्ट में तोड़ते थे। हम क्या किए भाई, हमारा काम क्या था, बल्ब को एनर्जी देना। अब एनर्जी को उसने दो तरीके से यूज किया, पहला तो हीट के फॉर्म में किया और दूसरा क्या किया है, लाइट के फॉर्म में। तो हमें ये वेस्ट है हमारे, ये तो हमारे लिए वेस्ट ना। अब की जो एलईडीज लाइट आने लगी हैं वो क्यों? क्योंकि पहले जो हीट के फॉर्म में आपको एनर्जी वेस्ट करते थे वो कम वेस्ट होती है। आपके एलईडीज को टच करके देखना, आपको हीट नहीं मिलेगा, आपको बहुत ही कम, बहुत ही मिनिमल। देखो कोई भी चीज आइडियल नहीं हो सकती, परफेक्ट नहीं हो सकती कि जीरो लॉस कर दें, वो पॉसिबल नहीं है, जीरो लॉस करना पॉसिबल नहीं है। तो मिनिमाइज कर सकते हैं हम हीट को, तो हीट को मिनिमाइज हम करने लगे। पहले के जो लाल वाले बल्ब आते थे वो अपनी पूरी इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या करते थे, हीट में, most of the energy heat में वेस्ट करते थे, जो कि हमारे लिए कोई यूजफुल नहीं है, ठीक है, कोई यूजफुल नहीं है। आप देखोगे आपके रोड लाइट्स भी अब व्हाइट हो गए, पहले क्या था, येलो इन कलर थे, तो वो क्या करते थे भाई, ज्यादा एनर्जी आपकी यूज करते थे हीट के फॉर्म में। तो आप समझ सकते हो कि बल्ब में क्या होता है, हम एनर्जी देते हैं, एनर्जी दो तरीके से यूज होती है, पहले हीट में, दूसरी लाइट में। तो पहले के बल्ब क्या करते थे, most of the energy heat में वेस्ट कर देते थे, बट इन करंट सिचुएशन हम most of the energy light produce करने में ही यूज करते हैं, सम ऑफ एनर्जी क्या यूज करते हैं, हीट में, ठीक है, समझ में आई बात। और जो आपके अंदर रॉड लगा होता है वो टंगस्टन का लगा होता है, इसको एन लिख लो, ठीक है, टंगस्टन का लगा होता है। क्लियर है क्या? चलो अब आगे की बात कर लेते हैं भाई। अब कुछ बच्चे बोलते हैं भैया कौन ग्लो करेगा, कौन सा कम ग्लो करेगा, कौन ज्यादा ग्लो करेगा। अब इसके ऊपर करते हैं बात। देखो जो ज्यादा भाई पावर लेगा वो ज्यादा ग्लो करेगा, ये है कि नहीं, ये, ये बात तो क्लियर होनी चाहिए कि जो आपका इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जो भी होगा, जो पावर ज्यादा लेगा वो क्या होगा, ज्यादा अपना देगा आपको। अब देखो दो बल्ब हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं कई बार। दो बल्ब हैं, पहला क्या हम क्या करते हैं भाई, हम सीरीज में कनेक्ट करते हैं उनको, ठीक है। सीरीज में पहला काम हमारा क्या है कि दो बल्ब हमने लिया, दोनों को सीरीज में कनेक्ट करके रखा है, तो कौन सा ज्यादा जलेगा, अब इसके ऊपर बात करते हैं कौन ज्यादा रोशनी देगा।
तो देखो, और दोनों की रेटिंग अलग अलग हमने ले रखी है। अगर सेम रेटिंग होगी तो सेम उजाला देगा, रेटिंग जब तक अलग नहीं होगी तब तक आपका रोशनी भी अलग नहीं होगा। तो यहाँ पावर था पहला क्या, 40 वॉट का हमने लिया था, एक लिया था 60 वॉट का, दो बल्ब लिया है, रेटिंग दोनों की दे रखी है आपको। हर क्वेश्चन में रेटिंग आपको मिलती रहेगी, उसके लिए रिलैक्स रहना। तो रेटिंग पहला पावर के 60 वॉट है, दूसरे वाले की 40 वॉट है, और यहाँ से वोल्टेज दे रखा है आपको दैट इज 230 वोल्ट, ठीक है। अब यहाँ से क्या रेजिस्टेंस निकाल सकते हो क्या, क्योंकि सीरीज में क्या सेम होता है, करंट सेम होता है क्या, बिल्कुल सेम होता है। अगर मैं बोलूं तुम यहां से रेजिस्टेंस बता दो मेरे मुन्ना, तो ये बोलोगे 230 थर्टी इंटू टू थर्टी अपॉन फोर्टी, ये क्या हो जाएगा पहले वाले का रेजिस्टेंस, और दूसरे वाले के लिए अगर तुमसे मैं बात करूं तो ये क्या हो जाएगा, दैट इज 230 इंटू टू थर्टी अपॉन का 60। तो सिंपल सी बात है, जो R1 होगा वो क्या होगा, ज्यादा होगा R2 से, आपको दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा है तो कैलकुलेट करके देख लेना। मेरे पास तो पावर है, ठीक है, नॉलेज वाली पावर है, मैं उसको यूज करके मैं समझ जाता हूं। तो अब यहां से बल्ब हटा के अगर मैं बोलूं कि रेजिस्टेंस के टर्म में ही लिखते हैं, ठीक है, रेजिस्टेंस के टर्म में, देखो मैं क्यों ये बना रहा हूं, इसको ध्यान से समझना। ये आपका सोर्स है, ठीक है, ये वाला सोर्स है, ठीक है। अगर इधर से हम करंट दे रहे हैं दैट इज आई, तो ये R1 है, ये R2 है, और तुम्हें पता है कि R1 और R2 में R2 क्या है भाई, कम है R1 से, ठीक है। ये वाली बात तो क्लियर है क्योंकि हमने निकाला है अभी कि R2 is less than R1। तो पावर अगर R के टर्म में बात करेंगे और दोनों में क्या सेम जा रहा है, तो करंट सेम जा रहा है। पहले क्या समझो, पहले हमने क्या करा है, बल्ब का रेजिस्टेंस निकाला है, ये बल्ब हो या फिर ये बल्ब हो, ये R1 रेजिस्टेंस मान लिया हमने, ये R2, और रेटिंग के थ्रू हमने क्या किया, रेजिस्टेंस निकाल लिया। अब हमें पता है कि सीरीज में भैया करंट सेम जाता है हर केस में, तो यहाँ पे करंट अगर आई जा रहा है, ठीक है, तो दोनों बल्ब में करंट तो सेम जाएगा। तो हम बात कर रहे हैं इस रेजिस्टेंस के टर्म में ही इसको पुट कर लेते हैं कि पहले बल्ब के रेजिस्टेंस आर था, दूसरे का R2। अब जो ज्यादा पावर कंज्यूम करेगा वो क्या करेगा, ज्यादा ग्लो करेगा। तो समझते हैं ध्यान से, देखो पावर अब कंज्यूम कौन ज्यादा करेगा, करंट तो दोनों में सेम है, तो आई स्क्वायर इंटू आर वाला फॉर्मूला लगाओगे तो power is directly proportional to R हो जाएगा। क्यों? क्योंकि करंट को क्या कर दिया है आपने, कांस्टेंट कर दिया है। क्या समझ में आई बात, समझ में आई क्या ये वाली बात समझ में आई क्या है, समझ में आया कि कांस्टेंट कर दिए हो तो पावर टोटली डिपेंडेंट हो जाएगा आपका किस पे, रेजिस्टेंस पे। अब जिसका रेजिस्टेंस ज्यादा वो पावर ज्यादा लेगा और क्या करेगा, वो इलेक्ट्रिकल जो ग्लो करेगा वो ज्यादा करेगा। तो रेजिस्टेंस R1 का ज्यादा है तो P1 भी ज्यादा होगा P2 से, मतलब P1 ज्यादा होगा P2 से। इट मीन्स यहां पे जिसकी पावर कम दे रखी थी, ठीक है, वो ज्यादा ग्लो करेगा, ठीक है, समझ में आई बात। जब तुम सीरीज में कनेक्ट करोगे तो जिसकी रेजिस्टेंस कम दे रखी थी, मतलब पावर कम दे रखा था, वो ज्यादा हीट डेसिपिएट करेगा, वो ज्यादा पावर कंज्यूम करेगा और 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 वो ज्यादा रोशनी भी देगा। समझ में आई बात? क्यों? क्योंकि वो पावर ज्यादा कंज्यूम कर रहा है। क्लियर है बात? उसको पावर ज्यादा मिलेगी भाई, ज्यादा कंज्यूम कर पाएगा due to difference of resistance. समझ में आई बात? और ये क्या करेगा? कम ग्लो करेगा। अब अगर यहां की बात करोगे, यहां की बात करोगे तो P is equal to V square by R, ये वाला फॉर्मूला लगेगा क्या मुन्ना? क्या यही वाला लगेगा? बिल्कुल। क्यों? क्योंकि पैरेलल में, पैरेलल में वोल्टेज क्या हो जाता है? सेम हो जाता है। करंट तो डिफरेंट है, हमें पावर को समझना है। रेजिस्टेंस तो देखो नहीं बदलेगा, R one will be always greater than R two, that is always correct, this is R one and this is R two, तो ये ऑलवेज करेक्ट होगा, ये बदलने वाला नहीं है। तो आर वन और are to में अब समझो, जब हमने सीरीज में कनेक्ट करा था तो जिसकी पावर कम दे रखी थी रेटिंग में वो ज्यादा ग्लो कर रहा था, बट जब तुम पैरेलल में कनेक्ट कर रहे हो, जब तुम पैरेलल में कनेक्ट कर रहे हो तब वोल्टेज क्या होगा, हर बल्ब के क्रॉस सेम होने वाला है। तो पावर कंजप्शन का जो फॉर्मूला लगाओगे वो किसका लगाओगे, वी स्क्वायर बाई आर वाला। जहां पे वोल्टेज सेम होगा तो हम पावर जो हमारा डेसिपिएट होगा वो power is inversely proportional to R हो जाएगा क्या? बिल्कुल, मतलब जिसकी रेजिस्टेंस ज्यादा होगी वो पावर कम लेगा। तो सिंपल सी बात क्लियर कर लो यहाँ पे कि भैया are to का रेजिस्टेंस क्या था, कम था, तो ये पावर ज्यादा लेगा और ये ज्यादा ग्लो भी करेगा। तो रिवर्स केस समझ सकते हो क्या? बिल्कुल, कि सीरीज में जिसको पावर कम लिखा होगा वो ज्यादा पावर कंज्यूम करेगा, ज्यादा हीट डेसिपिएट करेगा और ज्यादा रोशनी भी देगा। अब जिसको तुम पावर ज्यादा दोगे उसके पास तो ताकत ज्यादा होगी, रोशनी, देखो बल्ब का काम क्या है भाई, रोशनी देना। अब उसके पास अगर पावर ज्यादा कंज्यूम हो रहा है तो सिंपल सी बात है वो रोशनी भी ज्यादा देगा। क्यों? क्योंकि रोशनी ज्यादा दे रहा है तो रोशनी ज्यादा देने की वजह से पावर ज्यादा कंज्यूम करेगा। दोनों वाइस वर्सा वाली कंडीशन है, ठीक है। समझ में आई बात? समझ में आई? अब इस पे कल क्वेश्चन भी करेंगे हम अच्छे अच्छे, तब समझ में आएगी। तो एक बार इसको फिर से रिवर्स करके देखना और खुद से ट्राई करना। क्या पहला काम, दोनों बल्ब की रेजिस्टेंस निकालना, देखना किसका वैल्यू ज्यादा है। अब सीरीज में कनेक्ट करोगे तो करंट क्या है आपका, सेम होने वाला है, कांस्टेंट होने वाला है क्या? बिल्कुल, करंट सेम है तो हम फॉर्मूला यूज करेंगे P is equal to V I square into R, क्योंकि करंट अगर सेम कर दोगे तो पावर टोटली डिपेंडेंट हो जाएगा आर पे। और यहाँ पे जब तुम पैरेलल में कनेक्ट कर रहे हो तो दोनों के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम हो जाएगा, तो पावर टोटली डिपेंड हो जाएगा फिर से रेजिस्टेंस पे। तो रेजिस्टेंस हमने निकाला है और हमें पावर को टोटली डिपेंड कराना था रेजिस्टेंस के टर्म में। तो V अगर कांस्टेंट है, वहां पे I constant था, सीरीज में क्या होता है, सारे सर्किट्स में सारे अप्लायंसेस में करंट सेम जाती है। समझ में आई बात? चलो बहुत ही अच्छी, बहुत ही अच्छा भाई।
अब इसके बाद हम एक क्वेश्चन कर लेते हैं, कुछ आपकी चीजें बची हैं, ठीक है, क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है, एक छोटा सा है क्वेश्चन, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। अब देखो जो भी एक छोटा सा टर्म यहाँ पे आता है कि हम जो पेमेंट करते हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन आप लोग ट्राई करो, तब तक मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूं कि जो हम पेमेंट करते हैं भाई, ठीक है, पेमेंट करते हैं वो किसकी, किसके अकॉर्डिंग करते हैं, कॉमर्शियल यूनिट के अकॉर्डिंग, कॉमर्शियल यूनिट के अकॉर्डिंग भाई, यही तो करते हैं हम, यही तो करते हैं भाई, कॉमर्शियल यूनिट के अकॉर्डिंग कि भाई हमने अगर ई एनर्जी यूज करा है तो ये कुछ रेट होगा कि दिस एनर्जी पर अपना पर यूनिट का पैसा लेते हैं, मान लो पांच रुपए पर यूनिट, तो जो एनर्जी हम लेते हैं वो उसकी यूनिट क्या होनी चाहिए, किलो वॉट इनटू आवर, ठीक है, ये होती है हमारी कॉमर्शियल यूनिट को दिखाने का तरीका। तो आप अगर एनर्जी आपको गिवन है कि वॉट इनटू आवर, ठीक है, एनर्जी क्या होती है भाई, पावर इनटू टाइम, कि इतना पावर आप कितने टाइम में यूज किए हो, तो पावर की जो यूनिट हम जनरली बात करते हैं प्रॉब्लम्स में वो वॉट की, बट कॉमर्शियल यूनिट में हम इसको कन्वर्ट कर देते हैं किसमें, किलोवाट में, क्योंकि हम आसानी से समझ सकते हैं, कम, कम कैलकुलेशन होगी आपके पास, ठीक है। तो जो किलोवाट मतलब आपको कभी भी पावर वॉट में गिवन होगा तो उसको किलोवाट में कन्वर्ट कर लेना इनटू एच। समझ में आई बात, समझ में आई। अब मान लो अगर पांच घंटे के लिए तुमने यूज किया है तो कितना रुपया देना पड़ेगा, तो जितने kilowatt into number of rupees. समझ में आई बात। तो ये आगे क्वेश्चन करोगे तो ज्यादा क्लियर होगा। चलो ये वाली बात क्लियर हो गई भाई, कॉमर्शियल यूनिट क्या होती है, किलोवाट आवर। अब इस प्रॉब्लम के ऊपर फोकस करते हैं, फटाफट से सारे लोग शुरू हो जाओ, जल्दी जल्दी आंसर करो। मुझे नहीं पता, चाहे जहां से आंसर करो, चाहे जैसे प्रॉब्लम लग जानी चाहिए आपसे, है ना। लग गई क्या, लग गई क्या प्रॉब्लम तुमसे? भाई गजब गधे हो तुम लोग, कुछ कोशिश भी नहीं करते हो अपने एंड से कि कुछ भी कोशिश कर लो, थोड़ी सी भी तो पढ़ाई करो यार। इतना हम लोग एफर्ट डाल रहे हैं आप लोग के लिए, इतना मेहनत कर रहे हैं, तो कुछ तो तुम भी एफर्ट डालो, इतना तो काम कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। चलो अब इस प्रॉब्लम को देखो, दो हिस्से में तोड़ूंगा मैं प्रॉब्लम को और फटाफट से करूंगा। ये क्या है, एक आप लैंप लगा रखे हो, एक क्या लगा रखे हो, एक क्या लगा रखे हो भाई, टू लैंप है, ठीक है, ये लैंप वन है और पैरेलल में तुमने कनेक्ट कर रखा है, और ये लैंप टू है, ठीक है, ये लैंप टू है, ये लैंप वन है, तुमने इसको पैरेलल में कनेक्ट करके रखा हुआ है, ये आपने एनर्जी का सोर्स लगा रखा है, दैट इज 220 वोल्ट। पहला काम आप क्या करोगे इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में कि थोड़ा सा अपनी काल कलाकृति को बाहर निकालोगे जो आपके अंदर है, छुप के बैठी सबके अंदर होती है, जब वो अकेला होता है इंसान तो सब दिखा देता है, वो ट्राई करेगा तो निकल जाती है। तुम भी ट्राई करो, निकालो अपने अंदर से जो कलाकृति है तुम्हारे अंदर, ठीक है। तो लैंप ऐसे बनाओ पहले कि यहाँ से फिर दोनों के क्रॉस क्या होगा, वोल्टेज का सोर्स जो होगा वो सेम होगा। क्लियर है बिल्कुल। टू लैंप, पहले लैंप की जो रेटिंग दी हुई है वो 100 watt into 100 watt and 220 volt दी रखी है। दूसरे वाले की क्या दे रखी है, 60 वॉट इंटू दो सौ बीस वोल्ट, ठीक है। Are connected, what is current drawn from the supply line. अब तुम्हें बताना है करंट कितना जाएगा सप्लाई लाइन में, बताओ भाई, बताओ बताओ। देखो जो आपको पूछा क्या ये टोटल करंट कितना जाएगा, तो पहले हम काम करते हैं रेजिस्टेंस निकाल लेते हैं दोनों का। तो P is equal to V square by R वाला फॉर्मूला यूज कर लो मुन्ना फटाफट। तो P आपको दे रखा है R will be 220 into दो सौ बीस अपॉन का पावर दैट इज 100, और इस केस में भी R2 R1 R2, देखो मैं बताऊंगा कैसे आपको बोला क्या गया निकालने के लिए, एक्चुअली ये समझना भी। देखो ये फिर से 220 इंटू दो सौ बीस अपॉन का 60, ठीक है, तो ये कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, दैट इज 22 इंटू बाईस, ये शायद चार सौ चौरासी होता है, ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, दैट इज 11 अपॉन थ्री, ठीक है, यही तो होगा, ठीक है। चलो तो ये बेसिकली आपका हो जाएगा कितना, ये 242 होगा शायद, ठीक है, एम आई राइट, बिल्कुल, अपॉन थ्री। तो ये हो जाएगा आपका ओम में R2, ये R1, this is R2, चार सौ चौरासी पकड़ लेते हैं, यही तो आएगा शायद, ठीक है, चार सौ चौरासी ही आएगा शायद आपका, हाँ चार सौ चौरासी ही आएगा ये ओम में। अब R1 और R2 की वैल्यू पता है, ये क्या है चार सौ चौरासी ओम, और ये क्या पता है दो सौ बयालीस बटा तीन ओम। क्लियर है क्या ये बात, क्लियर है? अब देखो तुमसे बोला गया नेट करंट के लिए पहले क्या करोगे, आर इक्विवेलेंट निकालोगे, तो आर इक्विवेलेंट क्या निकल जाएगा, R one R two upon R one plus का आर टू। कैलकुलेशन मैं नहीं करने वाला, आपको बस समझा दे रहा हूं कैसे होने वाला है, ठीक है। इसके बाद होमवर्क देके छुट्टी करते हैं भाई फटाफट, ठीक है, क्लास भी तो है आपकी। चलो तो ये हो गई आपकी आर इक्विवेलेंस। अब आर इक्विवेलेंस पता है तुम्हें और वोल्टेज पता है, तो V is equal to अगर I R भी लगाते हो तो I की वैल्यू निकल जाएगी क्या, ये क्या है आर इक्विवेलेंस, और वोल्टेज आपको दे रखा है 220, तो सिंपल सा काम करना है, V is equal to I R apply करना है और क्या करना है, वैल्यू निकाल लेना है। तो यहां से I की वैल्यू चाहिए तो V अपॉन आर कर लेना, और वो क्या होगा 220, ठीक है, 220 अपॉन आर का इक्विवेलेंट। इतना सिंपल सा काम है, ठीक है। चलो एक अलग सा प्रॉब्लम देता हूं मैं आपको। ये वाला जो प्रॉब्लम ये बच्चा कर ले गया उसको मैं कुछ ना कुछ अवार्ड जरूर दूंगा, उसका नाम अनाउंस करूंगा, तुम अपनी फोटो भेजना, ठीक है, वो कर सकता हूं मैं तुमको मोटिवेट करने के लिए कि अगले तुम्हारी अगले लेसन सेशन में तुम्हारी फोटो फ्रंट पे होगी, एकदम फ्रंट पे, ठीक है। तो ये काम मैं कर सकता हूं। तो एक प्रॉब्लम ये है, वो क्या है आपका होमवर्क है, तो जल्दी जल्दी सारे बच्चे करेंगे भाई प्रैक्टिस, मजा आने वाला है। एक ये है बिजली का बिल निकालने वाला, भाई बिजली का बिल निकालते हैं, कल निकालेंगे अपन प्रैक्टिस सेशन में, ठीक है, प्रैक्टिस सेशन में कल निकालेंगे हम बिजली का बिल, ठीक है। बिजली का बिल कौन भरेगा, तुम्हारे पापा, तो, तो भाई पता होना चाहिए ना कितना भर रहे हैं। अब तुम बड़े हो रहे हो, सीनियर हो रहे हो, तो तुम्हें पता होना चाहिए, ठीक है। चलो इसके बाद कल एक दो एक लॉ पढ़ेंगे, उसके बाद प्रैक्टिस कर लेंगे। तो I hope यार सारी चीजें समझ में आई क्या आपको? नहीं समझ में आई होगी तो बाबू पूछ लेना कमेंट में, ठीक है। आपका काम क्या है, पूछना और पढ़ना। समय के साथ पढ़ते रहो, अच्छे से समझते रहो चीजों को और मजा लेते रहो, ठीक है। बाय बाय एवरीवन, मिलते हैं कल वाले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।